मध्य प्रदेश के साथ ही 36 गड़ में भी कल से टीका करन शुरू हो जाएगा प्रदेश में 99 वैक्सिनेशन साइट्स निर्धारित की गई है राइपुर में मेडिकल कॉलेज और महारानी अस्पताल को इसके लिए चुना गया है पहले चुरण में 2,67,399 हेल्थ केर वर्कर्स को वैक्सिन लगाई जाएगी इदर बेभागों के समन्वे से ज्वाग रुकता भ्यान भी चलाया जाएगा पहला ठीका राजधानी में अमबेटकर अस्पताल के 30 साल के वाड़ बॉई राम प्रसाद को लगाया जाएगा यहीं नहीं डॉक्टर राजिंद्र परगनिहा सवल सर्जन डॉक्टर पी के गुपता और एंट डिरेक्टर डॉक्टर नतिन एम नागरकर का नाम भी वैक्सिनेशन सुची में पहला है बाद हुआ है तो खलste डॉक्शन की शुरुवात होने जा रही है और राजधानी में कुछ प्लड़ए कि गया है जिनको पहली वैक्सिन लगनी है राम प्रसाद है जो की वार्ड में काम करते हैं स्वास कर्मचारी है इंको पहली वैक्सिन लगनी है राम प्रसाद पहले तो काफी आपको खुशी हो रहोगी बदाई आपको क्या आपको पहली वैक्सिन लगनी जा रही है पहला इस अपने आका तो पहला वैक्सिन मुझे ही डर लगए या खोशिए कोई डर वाली बात नहीं है खुशई की बात है डॉक्टर करने के बाद पूरी तरह hat सकसेज होने के बाद में यह सब वशे लगाना तो खुशई की बात है कि डग रहा है और उतमेंगे बात करेंगे कि अपर्धान मंदरी बदें सब्सक्राइब करेंगे घर वालों क्या रिएक्षन घर वाले तो काफी अच्छे बोल रहे हैं बदा ही दे रहे हैं कि आपका नाम सेलेक्ट होए करके बहुत शुब कामना है आपको थैंक राम प्रसाद थे जो कि पहली वैक्सिन इंको लगनी है और बहुत खोशी है इंको औ थोड़ा सकी प्रधानमंत्री से भी हो सकता है कल उंकी बातचीत हो जाए तो पूरी तरह से राम प्रसाद कल वैक्सिनेशन के लिए तयार है कैमरमें दिपा के साथ अभी शेक शुक्ले बंसे